जो में रोटी के बनानेवाली है तो आप लोग को बहुत पसंदद आनेवाली तो आप लूगिससादिय। आप लोग भी इस तरह से कट कर लेना है, कट करने के बाद आपको इस तरह से प्लेट में रख देना है, अगर आपके पास इस तरह से रोटी बच गई है, सबजी बनाने का नहीं मन है, तो आप इस रिस्पी को बना के इंजॉय कर सकते हैं, या बहुत ही टेश्टी और चलिए इससे कैसे बनाते हैं, देखते हैं, तो यहां पर मैंने टोमाटो सास चली सास दोनों को ले लिया है, मिलाके वहीं से मैं रोटी अच्छे से लगा दोंगी, चलिए सबी ही रोटी में मैं लला लेती हूंВ तो ये देखे फ्रेंट्स मैंने रोटी पे अच्छे से लगा लिया है टमेटे सॉस को अब मैं इसके उपर इस तरह से आलू मैंने चटपटा बनाया जैसे समोसे के आलू बनती है विल्कुल उसी तरह से बनाना है चटपटा ताकि खाने में बहुत टेश्टी लगे तो अभी मैं आलू को सारे पीस पे अच्छे से लगा दूंगी तो चली अच्छे से लगा लेते हैं ये देखे फिर मैंने रोटी पे अच्छे से आलू का मिस्टा लगा लिया है जो मैंने बनाया था अब इसके उपर मैं ये देखे मैंने मसाला लिया है इसमें ये कालू मिर्च का प पर अच्छे से लगा देंगे ताकि यह थोड़ा से और चल्कटा इम्मी बने तो चाट मसाला काले मेर चंचो पाउडर मैंने अच्छे से लगा दिया है आप लोग देख सकते हैं बस अब यह हमारा भिसरन भर के अच्छे से रेडी हो गया है अब आगे क्या करना है वो देख लगा देंगे और इधर भी लगा देंगे बस अब मैं क्या करना है इसे अच्छे से फोड़ करना है तो अब ही मैं आपको फोड़ करके एक दिखाती हूं कैसे फोड़ करना है तो यह देखिए अच्छे से फोड़ हो गया है बिल्कुल इबदम रोल बनके तयार हो गया है ते चलिए, इसी तरह से मैं सब रोल कर लेती हूं तो यह देखिये, मैंने रोटी का रोल अच्छे से बना के तयार कर लिया है, 이상 बोल और कर लिया है, इसी तरह से उल्ड करना है तो अब यागे क्या करना है, वो देख लेते हैं यह देखिए यहां पर मैंने एक प्तोरी इसी से बेशन लिया था और इसे पाने डाल के इसमें चटपटा मसाला नमक जीरा सारे चीज को मिला के इस तरह से मैंने वैटर तयार कर लिया है जिस तरह आपको दिख रहा है इस तरह से घोर हमें चेहिए इतना अब हमें क्या करना है रोटी के इसमें दुगा देना है उसके अच्छे से हमें बेशन को लगा देना है आपको फोड़ा इसे क्रिस्पी बनाना है तो इसमें थोड़ा सा चावल का आटा एट कर देना है मैंने इसमें थोड़ा सा चावल का आटा भी आट किया है बेशन के तो गैस मैं मेडियम पर कर देती हूं क्योंकि तेल फाइप लिम पर करके मैंने अच्छे से गरम कर लिया है अब बैटर को इसमें लगा के रोल को अच्छे से इसमें धेरे से आपानी से जाल देंगे वगुर्षे 2 मुनुटे बार तेय के जान हो गया है तो हमें स्केない करें दीया है को इसी तरह से हमें सकल कालेना है अच्छे से फेग से तो बार ब्राउन होने तक यह न पहसum आप एक पार में जितना पैन में आ सकता है उतना आप डाल सकते हैं और इसे एक दो मिनट पकते ने देना है एक तरफ ब्राउन होने के बाद में दूसरी करफ पलट देना है एक से दूर में अच्छे से पक जादा है क्योंकि रोटी हमारी पहले से ही पकी है तो मैं इसे जादा देल पकाने की ज़़ुरत नहीं है तो यह देखिए दूसरी करफ मैंने पलट दिया है इसे पूरा बनाके आप हुआ है आप लोग इसे बनाके स्वासाम के नाश्ते में कभी js quindi नासते में कर सकते हैं तो आप इसे खट्टी-मी चट्णी